हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा दस की हिंदी का सबसे महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों को देखने वाले हैं। सिर्फ इतने प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए, आपके बोर्ड के एग्जाम में मैक्सिमम सवाल इसी वीडियो से आने वाला है। फ्रेंड्स, आप सभी के पास समय बहुत ज़्यादा कम बचा है। आप सभी का जो पेपर है 22 फरवरी को होने वाला है, ठीक है। जितने भी प्रश्न कराएंगे हंड्रेड परसेंटेज आने वाले सभी प्रश्न कराएंगे, ठीक है। यहाँ पे आप सभी को महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न को हल कराएंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, ठीक है। और ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को साथ में लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। देखिए यहाँ से आपका स्टार्ट होता पहला नंबर का सवाल और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा, आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। देखिए आपका पहला नंबर का सवाल है तार सप्तक, ठीक है। ये आपके बोर्ड के एग्जाम में मैक्सिमम बार पूछा जा चुका है कि तार सप्तक के संपादक हैं। ऑप्शन है अज्ञेय जी, नरेंद्र शर्मा, घनानंद, हरिऔध, ठीक है। तो तार सप्तक के संपादक कौन है? तो तार सप्तक के जो संपादक है अज्ञेय जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो जितने भी प्रश्न करा रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप एकदम रट लीजिए, आपके यही सवाल बोर्ड के एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। और 2024 के एग्जाम जो 22 फरवरी को हिंदी का पेपर है उसमें भी यही सवाल आएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए, सुमित्रानंद पंत की रचना है। तो सुमित्रानंद पंत की कौन सी रचना है इसमें से आपको बताना है। जैसे यहाँ पे ऑप्शन दिया ज्ञानदीप होगा, युगवाणी होगा, प्रेम वाटिका होगा या छड़दा होगा। फ्रेंड्स जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से आ रहा हो कमेंट बॉक्स में साथ में लिखते चले जाइएगा। और लास्ट में ये भी बताइएगा कि आपको 25 क्वेश्चन में से, यहाँ पे 25 क्वेश्चन कराएंगे, 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपका सही हुआ, ठीक है। तो सुमित्रानंद पंत की रचना कौन सी है? तो युगवाणी है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला नंबर का सवाल देखिए, तीसरा नंबर का, कि आंगन के पार द्वार रचना है। आंगन के पार द्वार की रचना किसने किया है? तो ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद जी, अज्ञेय जी, रामधारी सिंह दिनकर या नरेंद्र शर्मा, ठीक है। तो आंगन के पार द्वार किसके द्वारा लिखा गया है? तो अज्ञेय जी द्वारा लिखा गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए चौथा नंबर का, कि साकेत रचना है, यानी साकेत किसके द्वारा लिखा गया है? तो ऑप्शन है महादेवी वर्मा, सुमित्रानंद पंत, जयशंकर प्रसाद या मैथिली शरण गुप्त। तो साकेत जो रचना किया गया है तो किसके द्वारा किया गया है? तो मैथिली शरण गुप्त के द्वारा किया गया है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका, ठीक है।
अगला नंबर का देखिए, इन सभी सवालों को एकदम रट लीजिए दोस्तों। यही सवाल आपके 22 फरवरी को पेपर में आप सभी को 100 परसेंटेज देखने के लिए मिलेगा। तो इन सभी सवालों को एकदम रट लीजिए। अगला है कि रीतिकालीन है, यानी रीतिकालीन आपको बताना है कि रीतिकाल से संबंधित कौन से कवि इसमें से हैं। ऑप्शन है केदार भट्ट जी हैं, पद्माकर जी हैं, जायसी है या कृष्णदास जी हैं, ठीक है। रीतिकालीन कवि कौन है? तो रीतिकालीन जो कवि हैं वो पद्माकर जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर का सवाल है छठवां नंबर का, देखिए कि स्मृति की रेखाएं साहित्य की विधा है, यानी किस साहित्य की विधा स्मृति की रेखाएं हैं, यानी कि एक जीवनी है, भेंट वार्ता है, संस्मरण है या नाटक है, ठीक है। तो स्मृति की जो रेखाएं हैं वो एक प्रकार का संस्करण है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अगला नंबर सवाल देखिए, और कमेंट बॉक्स में बताते रहिए फ्रेंड्स कि आपके कौन से प्रश्न सही हो रहा है। कमेंट में लिखेंगे, आपका आंसर जरूर बताएंगे, ठीक है। सरस्वती पत्रिका के संपादक आपको बताना है कि सरस्वती पत्रिका के जो संपादक है कौन है? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी, जयशंकर प्रसाद जी, विष्णु प्रभाकर या मुंशी प्रेमचंद्र। तो सरस्वती पत्रिका के जो संपादक हैं कौन है? तो ये आपके महावीर प्रसाद प्रसाद द्विवेदी, यानी महावीर प्रसाद द्विवेदी के द्वारा सरस्वती जो पत्रिका है संपादित किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आपका आठवां नंबर का, ध्रुव स्वामिनी नाटक के रचनाकार कौन है? ये प्रश्न आप बोर्ड के एग्जाम में देखेंगे बहुत पूछता है। तो इस प्रश्न को एकदम रट लीजिए जबान पे कि ध्रुव स्वामिनी नाटक के रचनाकार कौन है। ऑप्शन है प्रेमचंद्र जी, हरिकृष्ण प्रेमी, जयशंकर प्रसाद जी या राम कुमार वर्मा। तो ध्रुव स्वामिनी ना, नाटक के रचनाकार कौन है? तो जयशंकर प्रसाद जी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। नौ नंबर का देखिए क्या है आपका कि जयशंकर प्रसाद का नाटक नहीं है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, प्रश्न का आंसर देते समय ध्यान दीजिएगा, आप नहीं वाला भी आपसे पूछता है कि जयशंकर प्रसाद का नाटक कौन सा नहीं है। तो ध्रुव स्वामिनी जयशंकर प्रसाद जी का है, चंद्रगुप्त भी है, स्कंदगुप्त भी है, ये जितने भी नाटक है जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखा गया है। लेकिन लहरों के राजहंस ये आपका जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखा गया नाटक नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए आप, मैला आंचल, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या है कि मैला आंचल के रचनाकार हैं मोहन राकेश, फणीश्वरनाथ रेणु, प्रेमचंद्र या जयशंकर प्रसाद। तो मैला आंचल आप सभी को याद होगा, आपके प्रश्न कई बार करा चुके हैं कि मैला आंचल जो है फणीश्वरनाथ रेणु के द्वारा लिखा गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए ग्यारह नंबर का, कि यशोधरा रचना है, यानी यशोधरा किसके द्वारा लिखा गया है, ठीक है। आपको बताना है कि यशोधरा किसके द्वारा लिखा गया है, जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा, महादेवी वर्मा के द्वारा, या सुमित्रानंद पंत या मैथिली शरण गुप्त के द्वारा। देखिए यशोधरा जो लिखा गया है किसके द्वारा, तो मैथिली शरण गुप्त के द्वारा लिखा गया है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। फ्रेंड्स इसमें आप सभी को गद्य, पद्य, व्याकरण से संबंधित और संस्कृत के व्याकरण से संबंधित और जो नया टॉपिक 2024 के बोर्ड के एग्जाम के लिए जुड़ा है वो सभी टॉपिक यहाँ पे एक ही वीडियो में आप सभी के क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिए, ठीक है। बारह नंबर का देखिए, छायावादी काव्य का काल माना जाता है, यानी छायावादी जो काव्य है उसको, उसका जो समय अवधि कब से कब तक माना जाता है ये बताना है आपको। तो ऑप्शन है 1919 से लेकर 1938 तक माना जाता है, या 1842 से 1890 माना जाता है, या सोलह सौ तिरालीस से लेकर अठारह सौ अड़सठ माना जाता है, या अठारह सौ अड़सठ से लेकर 1900 माना जाता है, ठीक है। देखिए इसमें जो छायावादी काव्य है इसका जो समय अवधि माना जाता है 1919 से लेकर 1938 तक के बीच का जो समय होता है छायावादी काव्य का काल माना जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आप तेरह नंबर का, अतीत के चलचित्र के लेखक हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे बताना है कि अतीत के चलचित्र के लेखक कौन है, तो ऑप्शन है महादेवी वर्मा जी हैं, जयशंकर प्रसाद जी, उपेंद्र नाथ या प्रेमचंद्र जी हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अतीत के चलचित्र जो है इसके द्वारा लिखा गया है, तो महादेवी वर्मा जी के द्वारा लिखा गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए चौदह नंबर का सवाल कि इंदुमती कहानी के लेखक कौन है, यानी कि यहाँ पे इंदुमती है ना, तो ये बहुत प्रश्न पूछता है कि इंदुमती कहानी के लेखक कौन है। ऑप्शन है चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी हैं, रामचंद्र शुक्ल जी हैं, किशोरी लाल गोस्वामी हैं या लाला भगवान दीन है, ठीक है। तो देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका कि इंदुमती कहानी के लेखक जो हैं किशोरी लाल गोस्वामी जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि इंदुमती किसके द्वारा लिखा गया है, तो किशोरी लाल गोस्वामी जी के द्वारा लिखा गया है। अगला देखिए पंद्रह नंबर का, ये भी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में मैक्सिमम रिपीट होता रहता है, तो इस प्रश्न को भी आप जरूर याद कर लीजिए कि चिंतामणि के रचयिता हैं। आपसे यही प्रश्न पूछता है, सेम टू सेम प्रश्न पूछता है बोर्ड के एग्जाम में चिंतामणि के रचयिता के बारे में। तो ऑप्शन है डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी हैं, जयशंकर प्रसाद जी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी या प्रेमचंद्र जी हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए चिंतामणि, चिंतामणि के रचयिता कौन है, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर जो सोलह नंबर का है, अब यहाँ से स्टार्ट होता है व्याकरण के सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, ठीक है।
अब सोलह नंबर का देखिए, अब यह है आपका कि यहीं कहीं पर बिखर गई वह भग्न विजय माला सी में जो आपको बताना है कि अलंकार बताना है कि इसमें अलंकार कौन सा है, ठीक है। यहीं कहीं पर बिखर गई वह भग्न विजय माला सी, तो इसमें जो होता है एक दूसरे से तुलना किया जाता है, इसमें क्या होता है, उपमा अलंकार होता है। कौन सा अलंकार? उपमा अलंकार होता है। तो यहीं कहीं पर बिखर गई वह भग्न विजय माला सी में जो अलंकार है उपमा अलंकार है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि रोला छंद के प्रत्येक चरण में मात्राएँ होती हैं। ये आप सभी प्रश्न को कई बार बोर्ड के एग्जाम में देखे होंगे कि रोला जो छंद होता है प्रत्येक चरण में मात्राएँ होती हैं, कितनी मात्राएँ होती है ये आपको बताना है। सोलह मात्राएँ होती हैं, बीस होती हैं, चौबीस होती हैं, अट्ठाईस होती हैं। तो रोला छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएँ होती है फ्रेंड्स? तो कितनी होती हैं? तो चौबीस मात्राएँ होती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का, राजा रानी में कौन सा समास है? ये भी प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं कि राजा रानी में कौन सा समास है। तो देखिए आपको जब इस प्रकार से दो शब्दों के बीच में हलंत मिले या इस प्रकार से आपसे मिले लाभ हानि लिखा मिल जाए, देखिए लाभ हानि मिले, माता पिता मिल जाए आपसे, माता पिता, इस तरह बीच में हलंत मिले और वहाँ पे पूछे आपसे समास, तो बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, इसे रटने की भी जरूरत नहीं है। जब भी इस प्रकार से आपको मिले तो वहाँ पे हमेशा कौन सा समास होता है? द्वंद्व समास होता है। तो याद रख लीजिए, राजा रानी हुआ, लाभ हानि हुआ, माता पिता हुआ, सुख और दुख हुआ, इन सब में जो आपका समास होता है हमेशा द्वंद्व समास होता है, ठीक है। अगला नंबर देखिए आपका उन्नीस नंबर का क्या है सवाल, यहाँ पे पूछ रहा है आपसे कि उपदेश में उपसर्ग आपको बताना है कि उपदेश में कौन सा उपसर्ग लगा है। देखिए यहाँ पे उपसर्ग का मतलब होता है कि शब्द का अंश होता है, यानी कि आपको जो एक शब्द दिया रहेगा उसके प्रारंभ में कौन सा एक शब्दांश जुड़ा होता है वही उपसर्ग कहलाता है। जैसे यहाँ पर उपदेश देखेंगे तो इसका दो भाग में बांटेंगे तो एक आएगा उप और प्लस देश आ जाएगा, क्या होगा, दो भाग होगा। तो इसमें क्या जुड़ा है, उप जुड़ा है ना, तो इसका सही जवाब क्या होगा, उप होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। उपदेश में जब उपसर्ग कौन सा है तो उप आपका क्या है, एक उपसर्ग है, ठीक है। उपदेश में देखिए उप जुड़ा है ना प्रारंभ में, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए आप, बीस नंबर का सवाल क्या है आपका कि आंसू तत्सम रूप है, यानी आपको आंसू का तत्सम मतलब शुद्ध रूप बताना है। तत्सम मतलब होता है कि आपको इसका शुद्ध रूप बताना है कि क्या होगा। तो आंसू का शुद्ध रूप बताइए, तो पक्षी होगा, पंछी होगा, खग होगा या अश्रु होगा। तो आंसू का जो तत्सम रूप होता है अश्रु होता है। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अब देखिए आपका इक्कीस नंबर का सवाल क्या है, गंगा का पर्यायवाची है, यहाँ पे गंगा का पर्यायवाची बताना है आपको कि गंगा का पर्यायवाची इनमें से कौन सा शब्द है। जैसे सुर सरिता हो गया, सरिता हो गया, नदी हो गया या कोई नहीं। तो गंगा का पर्यायवाची आप सभी को पता है कि सुर सरिता हुआ, भागीरथी हुआ, ये गंगा का पर्यायवाची होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। गंगा का पर्यायवाची जो शब्द है सुर सरिता है। अगला देखिए आपका 22 नंबर का जो सवाल है यहाँ पे, युष्मद का सप्तमी एक वचन का रूप है, यानी युष्मद का सप्तमी विभक्ति में एक वचन के रूप में आपको बताना है कि क्या होगा। ऑप्शन देखिए तो ई होगा, तो होगा, त्वत होगा या ते होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए युष्मद का सप्तमी विभक्ति में एक वचन के रूप में क्या होता है, तो वो होता है आपको तो ई। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। यहाँ पे जो दिया है ऑप्शन, इसमें से भाषा की सबसे छोटी इकाई बताना है। इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला। अक्षर देगा आपको या वर्ण देता है, क्या देता है आपको बहुविकल्पी प्रश्नों में जो ऑप्शन मिलेगा, भाषा की सबसे छोटी की इकाई के रूप में अक्षर मिलेगा या ऑप्शन में आपको वर्ण मिलेगा, यही सबसे छोटी इकाई भाषा की होती है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने 24 नंबर का सवाल है कि मोहन गीत गा रहा है और राधा खेल रही है, यह किस प्रकार का वाक्य है? यह 2024 बोर्ड एग्जाम में नया सिलेबस में जुड़ा है, तो इस प्रकार के प्रश्न को आप जरूर पढ़ लीजिएगा। यहाँ से भी बहुविकल्पी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं। तो मोहन गीत गा रहा है और राधा खेल रही है, किस प्रकार का वाक्य है? तो आप सभी को बताना है कि जैसे सरल वाक्य है या मिश्रित वाक्य है या संयुक्त वाक्य है या कोई नहीं। देखिए फ्रेंड्स, जब भी इस प्रकार से बड़ा वाक्य दे और देखिए उसके बीच में यदि और शब्द जुड़ा है, यानी दो वाक्य आपस में जुड़े हुए हैं, तो कौन सा वाक्य होता है? संयुक्त वाक्य होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपका अगला नंबर का सवाल है जो लास्ट है, और आप वीडियो के लास्ट में बताइएगा कि 25 क्वेश्चन में से आपने कितने क्वेश्चन को आंसर सही दिया है, कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखें, ठीक है। मैंने पुस्तक पढ़ी, इस वाक्य में वाच्य बताना है। ये भी 2024 के बोर्ड एग्जाम में नया जुड़ा है सिलेबस में, तो यहाँ से भी आपके पेपर में 100% इसका सवाल बनेगा। जैसे मैंने पुस्तक पढ़ी, इस वाक्य में वाच्य बताना है कि यहाँ पे भाववाच्य है या कर्तृवाच्य है या कर्मवाच्य है या कोई नहीं है। यहाँ पे देखिए भाववाच्य मतलब जब वाक्य को पढ़ने से आपको भाव व्यक्त होगा तो वहाँ भाववाच्य होता है। जब यहाँ पे क्रिया की प्रधानता किस पे पड़े, कर्म पे पड़े तो कर्मवाच्य होता है। जब क्रिया की प्रधानता किस पे पड़े, कर्ता पे पड़ता है तो वहाँ कर्तृवाच्य होता है। तो देखिए यहाँ मैंने पुस्तक पढ़ी, तो किसने पुस्तक पढ़ी, मैंने। तो यहाँ पे क्या है आपका, मैंने पे प्रधानता पड़ रहा है, तो यहाँ पे कौन सा होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे मैंने क्या है, कर्ता है ना, तो कर्तृवाच्य हो जाएगा।
ठीक है, इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो आप लोग लास्ट में ये बताइए कि 25 क्वेश्चन आप सभी को कराए हैं, 25 क्वेश्चन में से हिंदी में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। इसी प्रकार से प्रत्येक सब्जेक्ट के सबसे इम्पोर्टेंट सवाल आप सभी को करा रहे हैं, उन सभी सवालों को आप जरूर देखा कीजिए। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।